नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे चैनल bright future में। आज है पाँच जनवरी, आज कक्षा सात के लिए गणित विषय का गृह कार्य आया है। अध्याय का नाम है आंकड़ों का प्रबंधन। इसमें कुल पाँच प्रश्न हैं, हम एक एक करके इन पाँचों प्रश्नों को हल करेंगे। तो बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, माध्य ज्ञात करने का सूत्र लिखो। तो इसका सूत्र है माध्य बराबर प्रेक्षणों का योग बट्टा प्रेक्षणों की संख्या, या फिर माध्य बराबर आंकड़ों का योग बट्टा आंकड़ों की संख्या भी लिख सकते हैं। प्रश्न संख्या दो, एक कक्षा के दस विद्यार्थियों का भार केजी में इस प्रकार है। तो यहाँ पर हमारे सामने दस संख्याएं हैं, तो इनको हल करने के लिए हम इन दस संख्याओं को प्लस करेंगे बट्टा में दस। इनको जोड़ने पर चार सौ बारह आएंगे और हम लिखेंगे बट्टा में दस बराबर इसका आंसर आ जाएगा इकतालीस पॉइंट दो। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित आंकड़ों से बहुलक व माध्यक ज्ञात कीजिए। तो हमारे सामने कुछ संख्याएं हैं, उनका हमें बहुलक और माध्यक ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमें बहुलक ज्ञात करना है। जिस संख्या की सबसे ज़्यादा बार पुनरावृत्ति होती है उसे बहुलक कहते हैं। हमारे सामने तीन संख्याएं हैं, बारह, तेरह और चौदह। यहाँ बारह आया है तीन बार, तेरह आया है चार बार और चौदह आया है दो बार। तो यहाँ सबसे ज़्यादा बार जो संख्या आई है वह है तेरह, तो यहाँ बहुलक होगा तेरह। बहुलक के बाद में ज्ञात करना है हमें माध्यक। तो हमारे सामने जो संख्याएं हैं उसे सबसे पहले हम आरोही क्रम में लिख लेंगे। यदि आंकड़े विषम संख्या में हैं तो इसका एक सूत्र लगाएंगे, माध्यक बराबर एन प्लस एक वा पद बट्टे में दो। एन के जगह हमें यहाँ आंकड़ों की संख्याएं लिखनी है, तो हम नौ प्लस एक कर देंगे बट्टा में दो वा पद। तो नौ प्लस एक दस बट्टे में दो, इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा पांचवा पद। आरोही क्रम में हम पांचवा पद देखेंगे कि पांचवा अंक कौन सा है, वही यहाँ का माध्यक होगा। तो पांचवा अंक है तेरह, तो यहाँ का माध्यक होगा तेरह। प्रश्न संख्या चार, एक बटा दो व एक बटा चार के बीच की तीन संख्याएं ज्ञात कीजिए। इसका हल है एक बटा तीन कोमा दो बटे पाँच कोमा तीन बटे सात, इसका उत्तर आएगा। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित का बहुलक ज्ञात कीजिए। तो जैसा कि हमने पहले देखा था कि बहुलक वह संख्या होती है जो सबसे अधिक बार आती है। यहाँ दो आया है तीन बार, छः आया है दो बार, पाँच आया है एक बार, चार आया है दो बार और सात आया है एक बार। तो सबसे अधिक बार जो संख्या आई है वह है दो, तो इसका बहुलक होगा दो। हमने पांचों प्रश्न पूर्ण कर लिए हैं। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि भविष्य में आने वाले वीडियो आपको समय पर मिलते रहें। धन्यवाद।